चित्रलेखा जी एक मूवी है अपरिचित, उसमें क्या है कि उसमें शब्द जो हमारे गरुड़ पुराण में जो सजाएं होती हैं, कुंभी पाकम हो गया, बाकी तो मुझे याद नहीं आ रहा है, उनको डिटेल में समझाया गया है।
जी।
तो ऐसी सजाओं के नाम की इसमें ऐसा होता है, इस सजा में वैसा होता है, या इस पाप के लिए ये सजा मिलती है जिसमें ऐसा भोगना पड़ेगा।
जी। आ, जैसे मैंने बात की थी, जैसे कुंभी पाक नर्क आप बता रहे हैं, भागवत के अनुसार जो लोग जीवों को मारते हैं, पशु पक्षी हो गए या कोई भी प्राणी हो गया, जो उनको मारता है उसके लिए ये नर्क है। और वहाँ जैसा हम सुनते हैं, मजाक में लोग बोल देते हैं, लेकिन वो रियलिटी है कि वहाँ गर्म तेल होता है, उसमें उसके शरीर को डाला जाता है ताकि उसका शरीर जले और वो तड़पे। जिस तरह उसने उन पशुओं को मारा, जीवों को मारा, उसका परिणाम उसे मिलता है। एक नर्क होता है तामिश नरक, अंधतामिश नरक। जैसे कोई पर स्त्री के साथ संबंध रखता है तो वहाँ उसके लिए अलग नरकों की व्यवस्था बनाई गई है। रौरव नरक एक होता है, बहुत खतरनाक वाले में से एक वो नरक है। वहाँ बताते एक बहुत बड़ा एक एरिया है, आ, कई कई लाख फीट के बराबर, और उसका जो ये ज़मीन है वो लोहे के समान बनी हुई है और उसको पूरा गर्म करके रखा जाता है और उस व्यक्ति को खाली उसमें छोड़ दिया जाता है। वो चारों तरफ भागता है उसमें, लेकिन जितना वो भागेगा उतना जलेगा, उतना परेशान होगा। तो वो उसका, अब मान लीजिए उसका विधान है कि एक साल तक या एक हजार साल तक उसको नरक भोगना है, और सोचो अब वो नौरव रौरव नरक में एक हजार साल तक भाग रहा है, उसकी क्या गति होगी। तो नरक जो है, मुझे लगता है हमने कभी अपनी बुद्धि से सोचा भी नहीं होगा, उतने भयानक वहाँ पर दंड व्यवस्था है। एक नरक है, एग्जैक्ट नाम उसका मुझे नहीं पता, लेकिन उसका जो दंड व्यवस्था है उसमें व्यक्ति को वृक्ष से उल्टा लटकाया जाता है और उसके शरीर पे अस्त्रों से प्रहार किया जाता है, जैसे तलवार से मारा या बाण से मारा, उसका शरीर अलग हो जाएगा, वो तड़पेगा, फिर शरीर एक एक हो जाता है और फिर उसको अलग किया जाता है। यानी ये प्रक्रिया सालों सालों तक और कई बार हजार सालों तक भी चलती है। तो अब बताइए, अब हम इसके बारे में बात नहीं करते, ना हम पढ़ते, इसीलिए हम गलत काम करते हैं, क्योंकि हमने पढ़ा नहीं, हमें ये नहीं पता कि इतने हज़ार साल तक हो सकता हम उसमें तड़पे। इससे अच्छा है कि आज ही हम ये काम करना बंद कर दें। झूठी गवाही देने वाले, उनके लिए भी भागवत जी में नर्क लिखा हुआ है कि अगर आप किसी के लिए जाके झूठी गवाही देते कोर्ट में, तो वहाँ आपको इस नरक में जा कर के दंड व्यवस्था भोगना पड़ेगा। तो भागवत जी में लिखा है और गरुड़ पुराण, और ये सबको मुझे लगता है एक बार मरने से पहले तो पढ़ लेनी चाहिए।
तो सुन।